हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई तो कर रहे हैं, कर रहे हैं ना? अगर हाँ तो फटाफट जल्दी से आ जाइए और ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर कीजिए, क्योंकि मैं पूनम प्रजापत कक्षा बारहवीं रसायन विज्ञान में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट क्लास को शेयर कर दो ताकि सभी बच्चे आज जो हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं उसको पढ़ सकें और इसमें से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं उनको भी देख सकें, राइट? तो जल्दी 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 शेयर करो और जितने भी बच्चे अब तक आ चुके हैं फटाफट लिख दो कि आप सब बहुत ही अच्छे हैं और पढ़ाई कर रहे हैं। जल्दी कीजिए फटाफट ताकि मैं शुरू कर सकूं। जल्दी करो भाई। ओके जी, चलें। अच्छा रुकूं? क्यों क्यों रुकना है भाई? हमेशा एक ही बात होती है ना, बस पढ़ने के मामले में रुक जाओ, बाकी सब काम तो आराम से एंजॉय करना हो, कहीं पर भी कहीं जाना हो, हमेशा तैयार रहते हैं हम, है ना? नहीं, अपने को अब पढ़ना है, पढ़ने पे ध्यान देना है। जरूरी है कि अपन जो काम कर रहे हैं वो केवल और केवल अभी के लिए जो जरूरी है वो केवल स्टडी है बेटा, पढ़ाई का कोई भी विकल्प नहीं होता है। ठीक है, तो शुरू कर दूं? आइए बेटा, हमने अपने चार चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। पहला विलयन, दूसरा विद्युत रसायन, तीसरा क्या, तीसरा है केमिकल काइनेटिक्स, और चौथा चैप्टर चौथा चैप्टर था आपका क्या, ये जो आज हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं डी और f ब्लॉक। नाउ हम शुरू करेंगे अपना पांचवा चैप्टर जिसका नाम है क्या, उपसहसंयोजक यौगिक। नाम तो आपने सुना है, टेंथ में भी नाम आता है, इलेवेंथ में भी आता है, ट्वेल्थ में भी आता है, लेकिन हर जगह जब भी नाम लिया जाता है तो कुछ कुछ चीजें जो होती है वो बदल जाती है। यानी कहते हैं ना, एक ही शब्द के कई अर्थ अलग अलग नजर आते हैं, वही यहाँ पर किए गए हैं। उपसहसंयोजक यौगिक क्या होते हैं, किस प्रकार से बनाए जाते हैं, वो सब हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। और साथ ही आज हम क्या पढ़ने वाले हैं उसके बारे में भी एक नजर डालते हैं, ताकि हमें पता चल जाए कि हम आज कौन सा टॉपिक डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, राइट? तो आज हम पढ़ेंगे क्या? आज हम पढ़ेंगे द्विक लवक, संकुल लवण और लिगेंड का वर्गीकरण। आप में से कई बच्चे सोच रहे होंगे मैम ये क्या होता है। डोंट वरी, आपको कुछ भी सोचने जैसा नहीं है, क्योंकि ये सब बातें, ये शब्द जो शब्द मैंने यहाँ लिखे हैं बड़े बड़े भारी भारी, वो सब मैं बताऊंगी। ओके, बस आपको इतना करना है कि एक बार क्लास को शेयर कर दो, लाइक कर दो जितने भी बच्चे आए हैं, और एक प्रॉमिस कर दो क्या कि एंड तक मेरे साथ जुड़े रहोगे। ओके, तो चलिए जी शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक जिसका नाम है क्या, द्विक लवण। अब आप सोच रहे होंगे मैम आज रिवीजन नहीं होगा क्या? आज रिवीजन कैसे भाई, आज तो अपना नया टॉपिक शुरू हो रहा है, आज तो अपन अपना पांचवा चैप्टर शुरू करने वाले हैं, राइट। तो आज नहीं, अब आज जो पढ़ेंगे उसका कल क्विक रिवीजन होगा। वैसे तो मैंने रिवीजन दे दिया है चैप्टर्स के बारे में बताकर। ओके, तो सबसे पहला टॉपिक क्या है बेटे? सबसे पहला टॉपिक है क्या? आपका द्विक लवण, राइट। अच्छा, द्विक लवण क्या होते हैं इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, आपको बात पता चल जाएगी कि ये होते क्या हैं। क्लियर? तो अब चलते हैं अपन इसकी परिभाषा की ओर। तो परिभाषा क्या है, कैसे है, परिभाषा क्या है, इसे किस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, वो सब अपन एक बार देख लेते हैं ताकि आपको बात समझ में आ जाए। आ जाओ फटाफट जल्दी से। द्विक मतलब दो, लवण मतलब जिसमें धनायन और ऋणायन होता है। लेकिन जब अपन बात करते हैं सबसे पहले उप सहसंयोजक की, तो उसका मतलब क्या है? उपसहसंयोजक का मतलब होता है कि आपके पास कोई भी एलिमेंट है, जैसे कि अपने पास कार्बन है, ऑक्सीजन है, राइट। अगर कार्बन ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दे रहा है पर ऑक्सीजन कार्बन को नहीं दे रहा है, केवल कार्बन ही ऑक्सीजन को दे रहा है, तो उस दौरान उनके मध्य जो बंध बनता है वो बंध कहलाता है। कौन सा बंध? उपसहसंयोजक बंध। क्या कहलाता है बेटे? उपसहसंयोजक बंध। बात समझ में आ गई। वहीं पर अगर आप इन बंधों से युक्त यौगिक की बात करें तो उस यौगिक को हम क्या कहेंगे बेटा? उस यौगिक को हम कहेंगे उपसहसंयोजक यौगिक। बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई। अब उपसहसंयोजक यौगिक में हमेशा ध्यान रखो, आज ही मैं क्लियर कर रही हूं कि कोई भी यौगिक जब बनता है तो उसमें जो एटम्स होते हैं वो एटम हमेशा दो इलेक्ट्रॉन जो होता है वो दान करता है। एक एटम दूसरे एटम को कितने इलेक्ट्रॉन दान करता है बेटे? दो एटम दान करता है। दो इलेक्ट्रॉन दान करेगा और कौन सा बंध बनाएगा? इस प्रकार एरो की तरह बनने वाला बंध उपसहसंयोजक बंध बनाता है। बात समझ में आ गई, बात क्लियर भी हो गई होगी, राइट। तो अब जो यौगिक आप देखेंगे, कुछ मॉलिक्यूल्स जो है इस तरह बनाए जाते हैं। तो उन मॉलिक्यूल्स में अपन बात करते हैं बेटे कि आपके पास इस प्रकार बनने वाले जो यौगिक हैं वो यौगिक किस किस प्रकार के हो सकते हैं। तो कहा गया कि जब आप इनकी बात करते हैं तो ये दो प्रकार के हो सकते हैं। उपसहसंयोजक यौगिक में अपन जब बात करते हैं तो दो प्रकार के लवण होते हैं, द्विक लवण और होता है बेटा क्या, संकुल लवण। संकुल लवण, ठीक है राजा, ओके। तो द्विक लवण और संकुल लवण में इनको क्यों वर्गीकृत किया गया? तो कहा गया कि कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जो अगर आप पानी में उनको यदि डिसॉल्व करते हैं, यानी पानी के अंदर उन्हें घोलते हैं, तो वो पूर्णतया आयनित हो जाते हैं, पूर्णतया आयनित हो जाते हैं। वहीं पर यदि मैं बात करूं कि अगर संकुल की बात करूं तो ये पूर्णतया आयनित नहीं होते हैं, पूर्णतया आयनित नहीं होते हैं, यानी अपनी मूल अवस्था को नहीं छोड़ते हैं, जैसे वो हैं वैसे ही रहते हैं। तो इस प्रकार संकुल यौगिकों को दो प्रकार से डिफाइन किया गया, द्विक लवण और संकुल लवण, राइट। अब अपन आप बात करेंगे किसकी, द्विक लवण की। तो द्विक लवण का आइडिया तो आपको सबको लग ही गया है क्या होता है, तो चलिए देख लेते हैं क्या कहते हैं। वे योगात्मक यौगिक जो ठोस अवस्था में क्वांती होते हैं परंतु जलीय विलयन में पूर्ण रूप से आयनित हो जाते हैं, उन्हें द्विक लवण कहते हैं। इन्हें जालक लवण भी कहा जाता है। जालक शब्द का अर्थ होता है कि आपके पास जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इस तरह से अरेंज होते हैं, एक जाल के रूप में अरेंज होते हैं। घर में सबके जाल होते हैं ना, ऊपर की तरफ लगा हुआ होता है ना, एक जाल सा बना होता है जो आयरन की प्लेट से ढका हुआ होता है, वैसा ही जाल पाया जाता है। तो बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। चलूं आगे, ओके डन। तो ये बातें तो हो गई आपकी क्लियर, आपको समझ में आ गया। अब आता है इसके एग्जाम्पल की ओर नजर डालें तो carnallite K C L M G C L two dot six H two potash alum, जिसे फिटकरी भी कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, फिटकरी का रासायनिक सूत्र बताओ और क्या ये एक संकुल लवण है? नहीं, ये पानी में डालने से पूरी तरह से घुल जाता है। ये आपको पता है ना बात कि पानी में डालने से घुल जाता है कि नहीं पता है? पता है ना, बिल्कुल पता होना भी चाहिए, क्योंकि पानी को शुद्धिकृत करने के लिए हम उसके अंदर क्या डालते हैं, फिटकरी डालते हैं। तो K two S O four, A L two S O four का whole thrice dot चौबीस एच टू ओ। क्लियर, बात समझ में आ गई। मोर लवण या क्रिस्टलीय फेरस अमोनियम सल्फेट, जिसका फॉर्मूला होता है F E S O four dot N H four का whole twice S O four dot six H two O. अब आप में से कई बच्चे ये सोचते होंगे कि ये चौबीस एच टू और सिक्स एच टू क्या है। बेटा ये जो मॉलिक्यूल वाटर का मॉलिक्यूल रखा गया है ये क्रिस्टलीय जल होते हैं। क्या होते हैं बेटे? क्रिस्टलीय जल होते हैं। और क्रिस्टलीय जल का मतलब क्या होता है? क्रिस्टलीय जल वो जल होता है जो एक निश्चित आयतन में, किसी मॉलिक्यूल के निश्चित आयतन में उपस्थित होता है। मॉलिक्यूल के क्या निश्चित आयतन में उपस्थित होता है, उसे अपन क्या कहते हैं? क्रिस्टलन जल कहते हैं। ओके, बात समझ में आई। इसलिए ये क्रिस्टलन जल है जो क्या होता है, एक निश्चित मात्रा में उपस्थित होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट लाइक कर दो और लिख दो यस मैम। अरे देखो बातें मत करो, आज नया चैप्टर है, इतना जोश के साथ मैं पढ़ा रही हूँ तो आप में भी वो जोश होना चाहिए। चलें बातें बाद में करना, आ जाओ। अब आता है अगला संकुल यौगिक या उपसहसंयोजक यौगिक या संकुल लवण। तो आपको पता है ये पूर्णतः आयनित नहीं होंगे, अपने अस्तित्व को नहीं खोते हैं। तो एग्जाम्पल पहले परिभाषा देखो, जो ठोस तथा विलयन विलयन दोनों अवस्थाओं में स्थायी होते हैं परंतु आयनित नहीं होते हैं। जैसे क्या सी यू एन एच थ्री का होल फोर एस ओ फोर, जिसे आप यदि तोड़ते हैं तो ये इस तरह टूटता है। ये प्लस का यहाँ पे लिख दो प्लस टू और यहाँ लिख दो क्या माइनस टू। तो अब बात समझ में आ गई, हाँ या ना? तो संकुल का मतलब क्या, संकुल का आप मतलब क्या जानते हैं? ध्यान दो, आपके पास हमेशा जब भी आप संकुल की बात करेंगे तो आपके पास हमेशा डी ब्लॉक की धातु होगी, एक तो पहली बात, ठीक है। और डी ब्लॉक की ही क्यों होगी? क्योंकि डी ब्लॉक की इसलिए बताई गई है क्योंकि इनके पास रिक्त डी कक्षक होता है, इसलिए ये क्या होते हैं, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकते हैं। और संकुल यौगिक ही एकमात्र ऐसे यौगिक हैं जिनमें जो धातुएं होती हैं वो धातुएं हमेशा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती हैं। क्या करती है? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करती है। जनरली धातुएं इलेक्ट्रॉन का दान करती हैं, लेकिन संकुल यौगिकों में इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करती है। बात समझ में आ गई? फटाफट यस मैम लिख दो। क्लियर हो गई बेटा बात? ओके डन, कोई दिक्कत नहीं है।
तो अपन देखते हैं कि यहाँ पर अपन ने जो बातें की है, तो यहाँ ये कह रहा है कि आपके पास जो संकुल है उसमें धातु है और आयन है, ठीक है। और ये जो आपस में मिलकर ये जो टूटा नहीं है, ये जो टूटा हुआ भाग नहीं है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, संकुल कहते हैं। और जो भाग टूटकर अलग हो गया है उसे हम लोग क्या कहते हैं, साधारण आयन कहते हैं। क्या कहते हैं बेटे, साधारण आयन कहते हैं। बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिखेंगे yes ma'am, okay okay okay. चलूं आगे, डन। आ जाओ बच्चों। अब देखो जी, ये कह रहा है कि केंद्रीय धातु परमाणु तथा लिगेंड के मध्य बना उपसहसंयोजक बंध, जिसमें लिगेंड दाता तथा केंद्रीय धातु परमाणु ग्राही का काम करता है। इस प्रकार बनी संकुल को संकुल यौगिक कहते हैं। जरा ध्यान दो। और उपसहसंयोजक सत्ता, समन्वय सत्ता या फिर केंद्रीय धातु परमाणु। बच्चों सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। बेटा आपके पास में क्या है, आपके पास में एक फॉर्मूला दिया है जो इस प्रकार है, C U N H three का होल फोर और ये बंद कर दिया और यहाँ लिख दिया एस ओ फोर, ठीक। बस यहाँ ध्यान दो, आप सब इस तरफ ध्यान दो, अभी मैं सबका अर्थ समझा दूंगी, ठीक है। आपके पास एक कंपाउंड है जो बड़े कोष्टक में लिखा हुआ है, उसे संकुल यौगिक कहते हैं। क्या कहते हैं, संकुल यौगिक, ठीक है। इस संकुल यौगिक में क्या है बेटा, ये क्या है, केंद्रीय, केंद्रीय धातु परमाणु, ठीक। और ये क्या है, लिगेंड। क्या है बेटा ये, लिगेंड। अब लिगेंड क्या होते हैं, केंद्रीय धातु परमाणु क्या होता है, संकुल यौगिक तो पता चल गया। और इसे कहते हैं बेटा साधारण आयन। क्या कहते हैं राजा, साधारण आयन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कह रहा है कि केंद्रीय धातु परमाणु वो होते हैं जो क्या करते हैं, लिगेंड के साथ जुड़ते हैं और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। केंद्रीय धातु परमाणु वह होता है जो लिगेंडों के साथ जुड़कर उपसहसंयोजक बंध का निर्माण करता है और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। ठीक बात है, ठीक है। वहीं पर आप देखें कि लिगेंड क्या होते हैं, तो कहा गया कि लिगेंड कौन होता है, लिगेंड वह दाता परमाणु होते हैं, लिगेंड वह दाता परमाणु होते हैं जो क्या करते हैं, केंद्रीय धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म दान करते हैं। बात समझ में आ गई, बात क्लियर भी हो गई होगी। तो क्लियर हो गई बात, केंद्रीय धातु परमाणु। अब आता है समन्वय सत्ता, जहां पर केंद्रीय धातु और लिगेंड स्थित होते हैं, जहां पर रखे जाते हैं, उस परिसर को क्या कहा जाता है? उस परिसर को समन्वय सत्ता कहा जाता है। बात समझ में आ गई? तो यस मैम लिख दो फटाफट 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 जल्दी से। चलो आगे, ओके जी, आइए जी। अब आता है लिगेंड क्या होते हैं। तो लिगेंड की परिभाषा मैंने बता दी है, परमाणु या परमाणुओं का समूह है जिसमें कम से कम एक लोन पेयर होता है, एक लोन पेयर होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसे लिगेंड कहते हैं। ठीक है, लिगेंड कहते हैं। लिगेंड का वह परमाणु जो लोन पेयर को इलेक्ट्रॉन त्यागता है उसे दाता परमाणु कहते हैं। क्या कहते हैं? दाता परमाणु कहते हैं। बात समझ में क्लियर हो गई बेटा? अब ये लिगेंड कितने प्रकार के होते हैं तो एक बार उस पर नजर डालते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। तो लिगेंड का वर्गीकरण, अब जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे कि लिगेंड को जब क्लासिफाइड किया जाता है बेटा, तो लिगेंड जो होता है वो एक दंतुक, द्विदंतुक और त्रिदंतुक और षटदंतुक और बहुदंतुक। ठीक है, एक दंतुक का मतलब क्या होता है जरा सभी ध्यान दें। एक दंतुक का मतलब होता है जो किसी केंद्रीय धातु परमाणु अम को एक ही इलेक्ट्रॉन युग्म दान करता है या जिसके पास एक ही दाता परमाणु होता है। जिसके पास एक ही दाता परमाणु हो या फिर यूं कहूं जो एक इलेक्ट्रॉन युग्म दान कर रहा है, राइट। द्विदंतुक में दो इलेक्ट्रॉन युग्म, त्रि में तीन इलेक्ट्रॉन युग्म, षट में छह, बहु में छह से ज्यादा। और जब छह से ज्यादा हो जाते हैं तो वहां पर कीलेट वलय बन जाती। ओके, बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर हो गई होगी। समझ में आई बात तो फटाफट इसको उतारेंगे ताकि आप अच्छे से इसको नोट कर सकें। अभी मैं एग्जाम्पल दिखाऊंगी, ऐसा नहीं है। चलो जी चलो आ जाओ। लिगेंड में दाता परमाणु की संख्या के आधार पर तो सबसे पहले एक दंतुक, एक दाता परमाणु, जैसे N H three H two, R N H two, R N H, R three N C L B R, ये सब क्या करते हैं बेटा? ये सब केवल और केवल एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन युग्म किसको? केंद्रीय धातु परमाणु को दान करते हैं। और कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए, बात समझ में आ गई होगी। तो ये कहते हैं कि द्विदंतुक में जैसे एथेन वन टू डाई एमीन, देखो बेटा इसका फॉर्मूला ये होता है C H two C H two ethane one two di amine. तो पता है क्या होगा? तो ये नाइट्रोजन जो है वो क्या करेगा, ये नाइट्रोजन भी क्या होगा, केंद्रीय धातु परमाणु को इलेक्ट्रॉन युग्म दान करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से ये द्विदंतुक कहलाता है। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। चलूं आगे, एक दंतुक द्विदंतुक का मीनिंग समझ में आया, बात क्लियर हो गई, तो चलते हैं आगे। फटाफट उतारेंगे जल्दी से। मैं देखती हूँ कई बच्चे बोलते हैं कमेंट में कि मैम हमें उतारने का समय नहीं मिला है। अरे मैं कह तो रही हूँ, आप जब मैं पढ़ा रही हूँ तो उसके बाद में इन चीज़ों को ठीक से नोट कर लें और डिस्क्रिप्शन में जा कर के आप ये बात भी देख लें कि वहाँ पर आपको जो होमवर्क दिया गया है वहाँ पर आपको PDF भी मिल जाएगा, राइट। तो PDF भी वहाँ पर आप ले सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत नहीं। तो चलो आगे, तो लिख दो फटाफट। यस मैम, जल्दी लिखो जल्दी लिखो, बातें कर लो तुम, कर लो कर लो, क्योंकि बातें तो करनी ही है ना, वो नहीं की तो कम मतलब क्या है। देखो बेटा हम इतना मेहनत कर रहे हैं किस लिए, कि हमारे बच्चों के डाउट्स क्लियर रहें, हम इतनी इसीलिए इतना टाइम देकर चीजों को क्लियर कर रहे हैं। तो आप भी तो पढ़ाई पे ध्यान दो, पढ़ाई पे ध्यान दो बेटे। चलो आ जाओ जी। अब त्रिदंतुक में देखो क्या है, तीन दाता परमाणु, डाई एथिल ट्राई एमीन। देखो जरा ध्यान दो, एथिलीन डाई एमीन जो फॉर्मूला है ना उसको सारी चीजें क्लियर हो जाती है, एक और दो, ठीक है। अब पता है क्या होगा, अब यहाँ पर N H two, N H two और यहाँ पर क्या आ गया एन एच टू, यहाँ पर केवल एक, ठीक है। डाई एथिल, डाई एथिल ट्राई एमीन, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन दाता परमाणु हो गए, तो क्या हो गया त्रिदंतुक। ओके चले, बात समझ आ गई, बिल्कुल बिल्कुल। चलते हैं आगे, जल्दी से फटाफट नोट कर लो जल्दी। आगे आता है षटदंतुक। चतुर्दंतुक में क्या होगा, यहाँ पर चार आ जाएंगे, पांच में फिर पांच जुड़ जाएंगे, छह में देखो ethylene diamine tetra acetic acid, जरा ध्यान देंगे बेटा, सी एच सी एच, यहाँ पर भी दो एन एच टू लगा दो, यहाँ पर भी दो, यहाँ पर भी दो एन एच टू लगा दो, यहाँ पर भी दो एन एच टू, तो एथिलीन डाइएमिन टेट्रा चार हो गए, हाँ या ना, एथिलीन डाइएमिन टेट्रा। अब एसीटेट, तो एसीटेट का मतलब क्या, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अभी दिखा देते हैं। एसीटेट का मतलब क्या होता है, जरा भी देखो, ध्यान से देखना, आराम से, कोई जल्दी नहीं है, आपको इसी फॉर्मूले में मैं सब बता दूंगी। आ जाओ बेटा, C H two C H two, ठीक है, ethylene diamine tetra acetic acid, tetra acetic acid क्या होता है, C H three C double bond O O minus, right right. बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई। यानी देखो बेटा कितने हैं दाता परमाणु, कितने हैं, एक दो तीन चार पांच और छह। यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताओ, यस और नो, फटाफट। बिल्कुल जी बिल्कुल, ये बात क्लियर हो गई, इसलिए षटदंतुक। अब देखो बेटा, यदि इसके अपन क्या कर दें, अगर अपन एक हटा दें तो पांच रह जाएंगे, दो हटाए दें चार रह जाएंगे, राइट। तो इसीलिए एथिलीन डाइएमिन ऐसा एग्जाम्पल है जो डाइदंतुक, यानी कि डाइदंतुक या द्विदंतुक, त्रिदंतुक, चतुर्दंतुक, पंच और षट, और इस प्रकार अपन देखें तो यहाँ पर यदि आपके पास में क्या है बेटा, अगर आपके पास में कोई मेटल हो, कोई मेटल हो तो आप उसे कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर लिखा एम, तो ये यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, और ये ऊपर से यूं, और ये यहाँ से यूं, तो आपको क्या नजर आ रहा है बेटे, आपको एक गोल वलय नजर आ रही है, जिसे हम क्या कहते हैं, किलेट वलय कहते हैं, और जो सबसे ज्यादा स्थायी होती है, इसीलिए ये लिगेंड भी अधिक स्थायी प्रवृत्ति के होते हैं। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी, तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। आ गई बात समय, उभय दंतुक। अब ये तो आपने उतार लिया, ये जल्दी से उतार लो फटाफट, जल्दी से उतारो, जल्दी से फटाफट उतारो, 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 उतार लिए, ओके चलो ठीक है। फिर अब मैं इसको इरेज कर देती हूँ ताकि आपको अगला टॉपिक समझ में आ जाए। अब आ जाओ बेटे, अब अगला आता है उभय दंतुक लिगेंड। बेटा उभय दंतुक का मतलब क्या होता है? उभय दंतुक लिगेंड वो होते हैं ऐसे लिगेंड जिनके पास में क्या होते हैं, दो दाता परमाणु तो है, दो दाता परमाणु तो है, परंतु क्या होगा, दो दाता परमाणु के साथ साथ क्या है, दोनों ही क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, इलेक्ट्रॉन युग्म दान कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक समय में एक ही देगा, एक बार में एक ही देगा। दो दाता परमाणु है बेशक है, लेकिन एक समय में एक ही देगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल घर में क्या है कि सब लोग पैसे वाले हैं, दो भाई हैं, दोनों पैसे वाले हैं। अब किसी को दान करना है, यानी डोनेशन करना है कहीं पर, किसी भी स्कूल में या फिर कहीं पर भी किसी अनाथ आश्रम में डोनेट करना है, तो आश्रम वाले आते हैं, पूछते हैं कि इस साल आप कितना डोनेशन देंगे। तो अब दोनों भाइयों से अलग-अलग पूछा, लेकिन वो दोनों भाई तो एक साथ हैं, अच्छे हैं वो तो भाई, अपना घर में एक साथ पूछकर सलाह मशवरा करके आंसर करते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है हम बात करेंगे इस बात पर। तो उन्होंने क्या किया, पूछा पूछा तो फिर क्या कहा कि भाई दोनों मिलकर के एक ही जना, अब जो बड़ा है वही डोनेशन दे देगा, घर में से ही जा रहा है पर एक बार में एक जना ही देगा। ऐसा नहीं है कि छोटे वाले ने अलग से दिया, बड़े वाले ने ऐसा, नो, एक बार में एक। इस प्रकार जो इस प्रकार के लोग इस तरह से डोनेशन देते हैं, वैसे ही दाता परमाणु भी क्या है, डोनेट ही तो कर रहा है, लेकिन एक समय में एक ही दान करता है। बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दो यस मैम। उभयदंतुक का मीनिंग भी क्लियर हो गया होगा। तो जो साइनाइड है उसमें कार्बन भी इलेक्ट्रॉन दे सकता है, नाइट्रोजन भी, लेकिन एक समय में एक ही देगा। देखो कार्बन एक बार कार्बन दे रहा है, एक बार नाइट्रोजन, तो ये क्या है, उभयदंतुक लिगेंड। ऐसे बेटा NO2 भी हो सकता है, जिसमें एक बार N double bond O O ये दे रहा है, एक बार NO2 में N दे रहा है। तो इस प्रकार से ये, ये भी क्या है, एक उभयदंतुक लिगेंड की श्रेणी में आता है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी लिख दो, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो ओके आ जाइए। अब आता है किलेट लिगेंड। किलेट लिगेंड मैंने बता दिया है वैसे तो, फिर भी आपके सामने स्क्रीन पर है ही ये। द्विदंतुक या बहुदंतुक लिगेंड जो होते हैं दाता परमाणु से जुड़कर पांच या छह सदस्य वलय बना लेते हैं, जिसे किलेट लिगेंड कहते हैं। बने यौगिक किलेट यौगिक कहलाते हैं, जैसे एथिलीन डाइएमीन, ऑक्सी क्या oxalic acid, ethylene diamine tetraacetic acid, glycol, right. अब उदाहरण आता है CuEN का होल ट्वाइस। तो ये रहा आपका कॉपर, ये क्या है आपका कॉपर, ओके कॉपर। अब कॉपर जो है इसके चा, चारों तरफ एथिलीन डाइएमीन कॉपर के साथ, तो एथिलीन डाइएमीन का फॉर्मूला ये होता है C H two C H two N H two N H two. बोलो हाँ या ना, होता है या ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ यस और नो, फटाफट फटाफट फटाफट। बेटा बातें नहीं करो यार, इधर देखो, आगे बात समझ में। तो अब देखो इसके कितने मोल हैं, दो, तो अपन लिखेंगे इसको ऐसे C H two C H Two N H two N H two, right, ये दे दिया, ये दे दिया। ऐसे ही वापस N H two N H two C H two C H two, right, ये भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, आ गई। तो इस प्रकार बने हुए एक वलय बन रही है ना, ये रही एक वलय, ये रही एक वलय। तो इस प्रकार बने हुए जो यौगिक होते हैं उन्हें किलेट यौगिक और लिगेंड को किलेट लिगेंड कहा जाता है, जो चक्रीय यौगिकों का निर्माण करते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट फटाफट लिखेंगे, चलते हैं आगे। अब ये कह रहा है समन्वय मंडल क्या होता है, जहां पर लिगेंड मौजूद होता है, ये जो कोष्टक के अंदर वाला जो भाग होता है उसे समन्वय मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटे? समन्वय मंडल कहते हैं। केंद्रीय धातु परमाणु तथा उससे जुड़े हुए लिगेंड जो गुरु यानी बड़े कोष्टक में लिखते हैं उन सभी को समन्वय मंडल में शामिल किया गया है। समन्वय मंडल, इसके अंदर समन्वय मंडल में क्या है? एफ ई और सी एन है। इसके अंदर क्या है? क्रोमियम और एन एच थ्री। सही है? यस और नो बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी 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 फटाफट जल्दी बता दो यस और नो। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी, राइट बेटा? यस, तो जल्दी से लिख दो यस मैम, जल्दी लिखो फटाफट, बाद में बातें कर लेना। आपके जो मित्र आए हुए हैं यहाँ पर उनसे बाद में बातें कर लेना। अभी केवल और केवल क्या करो, अभी केवल पढ़ाई पे ध्यान दो भाई। चलें, आ जाओ, क्लियर, आ जाओ बेटे। अब चलते हैं आगे, समन्वय बहुफलक। बेटा समन्वय बहुफलक क्या होता है? समन्वय बहुफलक का मतलब होता है कि आपके पास जो समन्वय मंडल है उसके अंदर जैसे C U N H three का होल फोर है, ठीक है, या फिर C U N H three का होल सिक्स है, तो ये जो आपके पास लिगेंड है, ये लिगेंड किस तरह से विन्यासित है, किस प्रकार से विन्यासित है, ये जिस प्रकार विन्यासित होंगे उसी प्रकार से उसका फलक बन जाता है, राइट। तो इसने कहा है कि केंद्रीय धातु परमाणु जो होते हैं उनको, उनमें उपस्थित जो लिगेंड होते हैं वो जिस विन्यास में विन्यासित होते हैं वही उसका फलक कहलाता है। तो आप देखेंगे इसके एग्जाम्पल्स अपन बात कर लेते हैं। केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े हुए लिगेंड के स्थान की व्यवस्था को समन्वय बहुफलक कहते हैं, सही बात है। चतुष्फलकीय, समतल वर्गाकार और अष्टफलकीय, राइट, बात समझ में आई। समतलीय, चतुष्फलकीय इस तरह से विन्यासित हो गया, समतल वर्गाकार इस तरह से विन्यासित हो गया, और अष्टफलकीय सही है या नहीं? जल्दी बताओ, बात क्लियर हुई या नहीं? समझ आ गई? ये क्या है? चतुष्फलकीय, ये समतल वर्गाकार और ये अष्टफलक। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई? जल्दी से लिख दो यस मैम, फटाफट झटाझट जल्दी जल्दी जल्दी, ताकि हम आपको ये टॉपिक आगे क्लियर कर सकें। क्लियर बेटे? आ जाओ। वो कहते हैं उपसहसंयोजक संख्या क्या होता है? जो मैं बोल रही हूँ ना वो लिखी हुई परिभाषा से ज़्यादा इजी है, इसलिए कोशिश करो कि आप उनको उतने ही अच्छे से समझ सको। ओके, तो इधर देखो सामने बोर्ड पर उपसहसंयोजन संख्या क्या होती है? कोई भी केंद्रीय परमाणु, कोई भी केंद्रीय परमाणु जितने लिगेंड से जुड़ता है, जितने लिगेंड से जुड़ता है वही उसकी समन्वय संख्या कहलाती है या उपसहसंयोजक संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है? देखो, केंद्रीय धातु परमाणु से जुड़े हुए लिगेंडों की संख्या को उपसहसंयोजक संख्या कहते हैं। यदि केंद्रीय धातु परमाणु द्वितंतुक लिगेंड से जुड़े हैं तो उनकी संख्या को दो से गुणा करके उपसहसंयोजक संख्या ज्ञात कर सकते हैं। दो से गुणा करके, वो तो बाद की बात है, इतना जरूरी नहीं है। केवल यदि आपके पास समन्वय अगर आपका द्विदंतुक है तब दो से गुणा करो, एक दंतुक तक जितने जुड़े हुए हैं उतनी समन्वय संख्या होगी। अब एथिलीन डाइएमीन है, ठीक है, कितने दान करता है जल्दी बताओ, कितने इलेक्ट्रॉन युग्म दान करता है एथिलीन डाइएमीन? दो ना, बिल्कुल दो। तो दो दान करता है और खुद भी संख्या में दो, तो एक्चुअल में कितने बंध बनाएगा? चार। हाँ या ना? बिल्कुल बनाएगा। कैसे? अभी दिखा देते हैं। जैसे एथिलीन डाइएमीन है और कॉपर धातु है, ठीक है, एक एथिलीन डाइएमीन कितने बंध बनाता है? कितने बंध बना रहा है? एक, ये एथिलीन डाइएमीन एक ही तो है, कितने बंध बना रहा है? दो। वापस दूसरा एथिलीन डाइएमीन और रखो, कितने बंध बना रहा है ये भी? दो। टोटल कितने हो गए? चार। यानी उपसहसंयोजक संख्या कितनी हो गई? चार। बोलो हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और नो। क्लियर? यस। आ जाओ आगे चलते हैं। अब संकुल जो यौगिक है उनके अंदर उपसहसंयोजक संख्या ज्ञात करो। AgCN, CN जो है एक दंतुक होता है इसलिए दो लिख दिया। NH3 भी एक दंतुक होता है, चार, चार जुड़े हुए हैं, चार लिख दिए। निकल भी, निकल के साथ में क्या है ये? कार्बोनिल कंपाउंड है, तो कार्बोनिल भी कितना होता है? एक ही इलेक्ट्रॉन युग्म दान करता है, तो चार जुड़े हुए तो चार हो गए।
दो गुणा एक, चार गुणा भी एक, चार गुणा भी एक, छह, अब आ जाओ। अब एन एच थ्री भी कितने? तीन गुणा एक प्लस तीन गुणा एक, टोटल कितने हो गए? तीन और तीन छह, सही है। क्लोरीन भी एक दंतुक होता है, मैंने अभी बताया था पीछे। एथिलीन डाइएमिन कितने होते हैं? दो, और कितने हैं आपके पास कंपाउंड कितने हैं? तीन, छह। अब आप सोच रहे होंगे इस क्लोरीन को क्यों नहीं लिया मैडम, क्यों नहीं लिया? क्योंकि ये किसके अंदर नहीं है, बड़े कोष्टक में नहीं है, बाहर होते हैं, वो संकुल नहीं होते, साधारण आयन होते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। ऑक्सैलिक एसिड भी छह, एथिलीन डाइएमिन छह, चार और दो छह बड़े कोष्टक के अंदर है, और एथिलीन क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, आ रही है या नहीं आ रही है बात समझ में? बात क्लियर हुई या नहीं जल्दी बता दो भाई, जल्दी जल्दी जल्दी। आप पढ़ने पे ही ध्यान दो, बातें समझ में आ रही है। ओके, चलिए जी, अब चलते हैं होमोलेप्टिक संकुल। होमोलेप्टिक और दूसरा आता है हेट्रोलेप्टिक। हमेशा ध्यान रखना, होमो मतलब समान, घर में तो सब एक जैसे ही होते हैं, बाहर ज्यादा तब अलग अलग होते हैं ना। आप और अभी हम घर चले जाएं तो घर में तो अपन आराम से कैसे भी रह सकते हैं, सब एक जैसे ही रहते हैं। वहां थोड़ा ना होता है कि सूट वूट पहन के बढ़िया तैयार होके बैठ जाएंगे, नहीं, पॉसिबल नहीं है। तो होम मतलब घर, घर में सब क्या रहते हैं, एक समान, यानी कि जब किसी भी संकुल में लिगेंड क्या हो, लिगेंड समान हो, लिगेंड समान हो तो उसे अपन क्या कहते हैं, होमोलेप्टिक। और वहीं पर यदि क्या हो, लिगेंड क्या हो बेटा, लिगेंड भिन्न भिन्न हो तो क्या हो, तो क्या होता है, हेट्रोलेप्टिक। तो देखो ना, निकल के साथ में चारों को कार्बन कंपाउंड समान है, एन एच थ्री समान है, लेकिन यहाँ पर देखो एन एच थ्री भी है और सी एल भी है, तो भिन्न भिन्न लिगेंड हो गए। तो समान लिगेंड होमो, भिन्न भिन्न लिगेंड हेट्रोलेप्टिक संकुल कहलाते हैं। बात समझ में आई हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से दो नंबर का क्वेश्चन आता ही है, पक्का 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 हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा, इसलिए कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा पढ़ सको। ओके, चलिए जी आगे चलते हैं। अब आता है उपसहसंयोजक यौगिकों का नामकरण। नामकरण कैसे किया जाता है, जरा ध्यान देंगे।
जब उपसहसंयोजकों का नामकरण किया जाता है ना बेटे, तो हमेशा आपको पता होना चाहिए कि आपके पास कौन-कौन से यौगिक हैं। ठीक है, आपके पास संकुल है, आयन है, आयन है, संकुल है और केवल संकुल है। ठीक है, इसे अपन बोलते हैं धनात्मक संकुल, धनात्मक संकुल। ठीक है, क्योंकि बड़े कोष्टक में, और इसे बोलते हैं साधारण, साधारण आयन। ठीक, यहाँ पर बोलते हैं साधारण ऋणायन, साधारण धनायन और संकुल ऋणायन, संकुल ऋणायन। और ये है क्या? उदासीन, उदासीन संकुल। ओके, बात समझ में आ गई होगी, सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा, राइट। अब इनका नामकरण आपको कैसे करना है, तो पहले इसको उतारो ताकि बात समझ में आ जाए। फटाफट उतार लो, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी। ओके, जल्दी उतारो, जल्दी उतार लिया। अब आ जाओ, ये नाम लिखने के नियम है। पहला है कि लिखते समय धनायन को पहले, ऋणायन को बाद में लिखते हैं। ठीक है, नाम के लिखते समय धनायन तथा ऋणायन आयन की संख्या का उल्लेख नहीं करते हैं। ठीक है, संकुल यौगिक का नाम लिखते समय लिगेंड को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में लिखा जाता है और उसके बाद केंद्रीय धातु परमाणु को लिखा जाता है, उसके बाद धातु की ऑक्सीकरण अवस्था और रोमन संख्या में उसके अंदर कोष्टक में उसे व्यक्त किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले पता हो कि लिगेंड कौन-कौन से होते हैं। आपके सामने बहुत सारे लिगेंड है, ये मैंने सारणी इसीलिए लाई हूँ ताकि आप बच्चों को पता रहे किसको क्या कहते हैं। जैसे एनओ को एज नाम तो क्या होता है, नाइट्रोसो, एज ए लिगेंड के रूप में नाम क्या होता है इसका, नाइट्रोसो, और आवेश क्या होता है, जीरो। जैसे CO है कार्बोनाइल, H2O है एक्वा, NH3 है एमीन। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। फटाफट उतारो इसको, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, ताकि आप इसको अपने खुद के फेर नोट्स में उतार सकें। ओके, जल्दी उतारो, जल्दी जल्दी जल्दी। उतार लिया, चलो आ जाओ। अब आता है अगला एनसी आइसोसाइनाइड, ये भी लिगेंड ही है, जिन पर क्या क्या आवेश हैं वो सब लिखे गए हैं। फटाफट उतार दो जल्दी से, जल्दी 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 बेटा जल्दी।
उतार दिया, ओके डन। आ जाओ आप देखो, वे लिगेंड जिनकी संख्या दो तीन चार पाँच छह होती है उनके नाम से पूर्व डाई ट्राई और टेट्रा। ये कहना चाहता है कि अगर समान लिगेंड हो, जैसे ब्रोमीन है, अभी मैं नामकरण करके दिखाऊंगी तब समझ में आया, पर लिखा हुआ है तो समझना पड़ता है, तो डाई ट्राई लिख देते हैं। जिन लिगेंडों के नाम में डाई ट्राई और टेट्रा शब्द आते हैं उनके लिगेंडों की संख्या दो तीन और चार है, तो उसके बाद उनके नाम से पूर्व क्रमशः बिस ट्रिस और टेट्रा किस लिखा जाता है। केवल ऋणावेशित संकुल आयन में धातु के अंत में एट लगता है और किसी के नहीं। आपके सामने एक एग्जाम्पल दिया गया है के थ्री एफ ई सी एन का होल सिक्स, इसका नामकरण करना है, है ना। तो इसका नामकरण, ये सूत्र जो है लिखना मैं बाद में बताऊंगी, पहले नाम लिखना बताती हूँ, ठीक है। के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, ठीक है बेटा। अब नामकरण कैसे करते हैं, सामने बोर्ड पर सभी बच्चे ध्यान देंगे। सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले इस केंद्रीय धातु परमाणु का ऑक्सीकरण अंक निकालना है। इलेवेंथ में सीख कर आए हो ना, ऑक्सीकरण अंक कैसे निकालते हैं, अगर नहीं आता है तो मैं बता देती हूँ। सबसे पहले क्या निकालो, ऑक्सीकरण अंक कैसे निकालोगे। पोटेशियम पर कितना चार्ज होता है, प्लस एक, चार लगा दिया, प्लस Fe का ऑक्सीकरण अंक निकालना है, एक्स मान लो, एक ही है तो कोई दिक्कत नहीं है, प्लस कितने, छह। क्या चार्ज होता है CN पर, माइनस वन। अब आप सोच रहे होंगे मैडम हमें कैसे पता चलेगा कि इसके ऊपर माइनस वन होता है नहीं होता है, हमें तो नहीं पता ना, पता होगा, इसके लिए आपको याद करना होगा कि किसके ऊपर कितना चार्ज है। अगर आप जो सारणी मैंने आपको बताई, अगर आप उसे दो तीन बार पढ़ लेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा। ओके, तो अब निकालो बेटा, चार प्लस एक्स माइनस छः, एक्स बराबर छः माइनस चार बराबर एक्स प्लस दो, यानी कि जो एफ ई है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस टू, यानी इसे आप रोमन संख्या में इस प्रकार लिखेंगे। ओके डन। अब आ जाओ नाम, आपके पास क्या है, संकुल ऋणायन है। क्या है बेटा, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स, संकुल ऋणायन।
क्या है? संकुल ऋणायन है। ठीक बात है, बात समझ में आ गई। और ये क्या है आपके पास? सरल धनायन। ठीक है, अब सरल धनायन का जब भी आप नाम लिखेंगे तो उसमें उसकी संख्या मत लिखना, कभी नहीं लिखना। ओके, बात समझ आई? तो सरल धनायन को लिखोगे तो क्या लिखोगे? केवल पोटेशियम, पोटेशियम लिख दिया, पोटेशियम। ठीक है, अब आओ संकुल में। संकुल में जब लिखते हैं तो सबसे पहले नाम किसका आता है? लिगेंड। लिगेंड सीएन, सीएन को लिखते हैं साइनो। क्या लिखते हैं? साइनो। लेकिन साइनो से पहले क्या लिखना पड़ेगा? लिगेंड की संख्या कितनी है? छह। छह को क्या लिखते हैं? हेक्सा, हेक्सा साइनो। अब ऋणायन संकुल में केंद्रीय धातु परमाणु है तो नाम होगा फेरस, और नाम के पीछे लगाओ एट, तो क्या बन गया? फेरेट। क्या बन गया बेटे? फेरेट। बात समझ में आई? यस और नो। तो नाम क्या हुआ? पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट। ऑक्सीडेशन स्टेट कितना? सेकेंड। बात समझ में आ गई होगी, बात भी हो गई होगी। नाम लिखना आया? जल्दी बताओ किस किस को आया, जल्दी बता दो। यस मैम, आ गया बेटे। क्या करना होता है? हमेशा संकुल और ऋणायन धनायन को पहचानना होता है। सरल धनायन है तो नाम सीधा का सीधा है वैसे का वैसा ही, संख्या कभी नहीं लिखते हैं। और जब आप बात करते हैं किनकी, संकुल की और संकुल ऋणायन है, तो संकुल में हमेशा लिगेंड का नाम संख्या के साथ और धातु के नाम के पीछे एट लगा दिया जाता है, और फिर धातु के नाम के आगे क्या लिख दिया जाता है? उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिख दी जाती है। बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख दो यस मैम। ओके डन। चलो जी आगे। ओके जी ओके, फटाफट उतारो जल्दी से देखे ताकि मैं आगे बढ़ सकूं। चलें आगे, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके जी, आइए जी आइए, अब चलते हैं आगे। अब अपना है सूत्र, संकुल यौगिक का सूत्र लिखना, यानी अब आपको थ्योरी में दिया है, वहां सूत्र था, नाम लिखा, अब नाम है सूत्र लिखना है। सिमिलर वही बातें हैं, कुछ ज्यादा नहीं है। अब देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है संकुल यौगिकों का सूत्र लिखते समय निम्न पदों को काम में लेना होता है। सबसे पहले धनायन ऋणायन, वहीं पर जैसे पहचाना था सेम यहाँ पर भी।
सरल धनायन ऋणायन का सूत्र आवेश सहित लिखते हैं, बड़े कोष्टक के अंदर लिखते हैं, धातु सबसे पहले तथा बाद में लिगेंड लिखा जाता है और ऑक्सीकरण अवस्था तथा लिगेंड पर आवेश की सहायता से संकुल आयन पर आवेश ज्ञात कर लिए जाते हैं। सरल आयन व संकुल आयन की सहायता से संकुल यौगिकों का सूत्र लिख देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे आपने धनायन ऋणायन पहचाना वैसे ही लिखना है। फिर धातु और लिगेंड को पहचानना है, पहले धातु लिखी जाएगी फिर लिगेंड, लिगेंड के साथ उसकी संख्या को व्यक्त किया जाएगा। क्लियर? और लास्ट में धातु की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उसको भी लिख दिया जाता है। आइए एक बार एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे अपने पास क्या है, पोटेशियम हेक्सासाइनो, इसका फेरेट सेकंड। अब आपको इसका नाम लिखना है, तो सबसे पहले क्या लिखोगे, पोटेशियम हेक्सासाइनो, ठीक है, तो फेरेट, तो ये तो हो गया आपका कोष्टक में, और ये बाहर हो गया, तो पोटेशियम बाहर लिख दो, लिख दिया। केवल आपको ऐसे लिखना है बस, पोटेशियम तो पोटेशियम, फिर हेक्सासाइनो मतलब हेक्सासाइनो, और फेरेट यानी Fe, ठीक है। अब आपके पास पोटेशियम की संख्या कितनी है अगर ये ज्ञात करना है तो अपने को क्या मान लेना है, अपने को यहाँ देखना है कि फेरेट कितना है, प्लस दो में है, राइट, प्लस दो में है, प्लस अपने पास साइनाइड माइनस वन होता है, कितना है, छह, ठीक है। पोटेशियम पर चार्ज कितना होता है ये अपन सब जानते हैं, कितना, एक होता है। तो अपन सब क्या लिखते हैं, अपने पास क्या आ गया, यहाँ पर प्लस दो और यहाँ पर माइनस का छह, कितना बचा, माइनस का चार। अब ध्यान दो बेटा, ये धनायन है, ये ऋणायन, यहाँ माइनस चार, हाँ या ना, और यहाँ पर प्लस एक, तो ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, फॉर्मूला क्या बना, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स। यस और नो बताओ जल्दी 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 बताओ जल्दी, बात समझ आई या नहीं, राइट। बहुत इजी है, बहुत इजी है, नामकरण बहुत इजी है। अगर आप अच्छे से यदि आप समझना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, केवल धातु पहचाननी है, धनायन और ऋणायन पहचानना है, उसके बाद आप डायरेक्ट किसी का भी नाम लिख सकते हैं। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। ओके, अगला है हेक्साएमिन क्रोमियम क्लोराइड, ये आप खुद लिखो, आप खुद बताओ। चलो ये मैं छुपा देती हूँ, ये आपको नहीं देखना है, आपको खुद से इसका फॉर्मूला लिखना है ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। ओके, जल्दी से फटाफट इसको करना, खुद से लिखना ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए, अच्छे से समझ में आए। और जब मैं नेक्स्ट क्लास में आऊँ, अगर आप फिर भी आपको लगता है कि हमें नामकरण फिर से पढ़ना है या हमें कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपको वापस भी समझा दूंगी, यू डोंट वरी। ओके, तब तक अच्छे से।
मस्त रह के पढ़ाई करना ताकि आपको सारे नामकरण अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो। Thank you.